Hello class 9, this is me Mudita and once again welcome on MuDita IAS WaRriors। आज हम worksheet 89 करने वाले हैं। 22 February 2021 के लिए ये worksheet है। कबीर की साखियाँ या फिर कबीर के बारे में आज आपको पढ़ाया जाएगा। कबीर के बारे में आप बचपन से कबीर के दोहे पढ़ते आ रहे हैं, तो सबसे पहले कबीर का परिचय देख लेते हैं। कबीर के जन्म और मृत्यु के बारे में अनेक किवंतियाँ प्रचलित हैं, मतलब अनेक कहानियाँ प्रचलित हैं जो कबीर से जुड़ी हुई हैं। कहा जाता है कि सन 1398 में काशी में उनका जन्म हुआ था। सन 1518 1518 के आसपास मगहर में देहांत। जन्म और देहांत की बातें। कबीर ने विधिवत शिक्षा नहीं पाई थी, परंतु सत्संग, पर्यटन, अनुभव से उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था। मतलब अपने तरह तरह के उनका जो विचार था सत्संग का, सत्संग मतलब वो अपने अच्छे विचारों को रखते थे, लोग सुनते थे, एक जगह से दूसरी जगह पर्यटन करके उन्होंने अपने ज्ञान प्राप्त किया था, वही उनका ज्ञान था। कबीर अत्यंत उदार, निर्भय तथा सदगृहस्थ संत थे। राम और रहीम की एकता में विश्वास रखने वाले कबीर ने ईश्वर के नाम पर चलने वाले हर तरह के पाखंड, भेदभाव, कर्मकांड का खंडन किया है। मतलब किसी भी तरीके का दिखावा, जातिवाद, भेदभाव, ये जो बातें हैं, इन सब चीज़ों का उन्होंने विरोध किया, खंडन किया। उन्होंने अपने काव्य में धार्मिक, सामाजिक भेदभाव से मुक्त मनुष्य की कल्पना की कि जो आप समाज में धर्म के आधार पर भेदभाव करते हो, ये धर्म ऊंचा है, ये धर्म बड़ा है, ये चीज़ गलत है, कबीर ने कहा था। ईश्वर प्रेम, ज्ञान तथा वैराग्य, गुरु भक्ति, सत्संग, साधु महिमा के साथ आत्मबोध, जगत बोध की अभिव्यक्ति उनके काव्य में हुई थी। तो उन्होंने अपनी कविता, काव्य के माध्यम से, जो उन्होंने काव्य लिखे हैं, दोहे लिखे हैं, उसके माध्यम से एक अच्छे विचार फैलाने की बात करी है। कबीर की भाषा की सहजता ही उनकी काव्यात्मकता की शक्ति है। मतलब बहुत ही सरल बातों में, बहुत ही सरल भाषा में उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बात, समाज को बदलने वाली बात कह दी है। जनभाषा के निकट होने के कारण उनकी काव्य भाषा में दार्शनिक चिंतन को सरल ढंग से व्यक्त करने की ताकत है। और अगर आपको पता हो तो कबीर का जो जन्म हुआ था वो किसी और के यहाँ हुआ था और उनका पालन पोषण जो है वो किसी और के बारे में, किसी और के घर पे हुआ था। तो इनकी बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है कबीर की। अब यहाँ पे आपको साखियाँ दी हुई है, एक इनका मतलब कि दोहा कह सकते हैं, काव्य का पाठ कह सकते हैं। मान सरोवर सुभर जल हंसा केली कराही, मुक्ता फल मुक्ता चुग अब उड़ी अनंत ना जाही। तो एक इनका दोहा या काव्य खंड का पंक्ति दी हुई है और फिर यहाँ पे इसका व्याख्या की है, अर्थ बताया है। कबीर दास जी ने अपने इस दोहे में हमें यह बताया है कि मुक्ति का मार्ग हमें केवल प्रभु भक्ति से ही मिल सकता है, यानी मुक्ति के लिए किसी धर्म या पाखंड की आवश्यकता नहीं है। मुक्ति केवल किससे मिल सकती है? मुक्ति मिल सकती है भक्ति से, यानी ईश्वर की सच्ची भक्ति से हमें परम आनंद की प्राप्ति होगी। इसी कारण से उन्होंने उपयुक्त दोहे में हंसों का उदाहरण प्रस्तुत किया है, यानी इस दोहे में उन्होंने किसका उदाहरण दिया है? हंसों का दिया है, जो मानसरोवर के जल में क्रीड़ा करते हुए मोती चुग रहे हैं। मानसरोवर बहुत ही शुद्ध और स्वच्छ जल माना जाता है, तो इसमें कह रहे हैं कि जो हंस है वो खेलते हुए मोती चुग रहे हैं। उन्हें इस क्रीड़ा में इतना आनंद आ रहा है कि इसे छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहते हैं। ठीक उसी प्रकार अगर मनुष्य भी खुद ईश्वर की भक्ति में लीन हो जाए और परम मोक्ष का आनंद प्राप्त कर लेगा। इसका मतलब वो ये कह रहे हैं कि इंसान अगर जो मनुष्य है वो भी ईश्वर भक्ति में लीन हो जाए तो वो भी उन हंसों की तरह अपने आप को खुश खुशी का अनुभव करेगा, उतना खुश होगा कि किसी उसे किसी और चीज़ की लालसा नहीं रहेगी। ये थोड़ी बड़ी बातें हैं जो आप लोग को अभी शायद समझ में ना आए, तो फिर उसका ध्यान कहीं और नहीं भटकेगा, उसे प्रभु की भक्ति से मिलने वाला आनंद कहीं नहीं मिलेगा। तो ये जो भक्ति की बात की जा रही है ये आपको अराउंड ट्वेंटी इयर्स बाद चीज़ें समझ में आ सकती हैं, ठीक है, लेकिन अभी आप छोटे हैं फिर भी समझने की कोशिश करें। फिर ये प्रभु की भक्ति में ही मग्न रहेगा और इस मार्ग को छोड़कर कभी नहीं जाएगा। एक बार इंसान अगर इस मार्ग पर चल पड़ा तो फिर वो कभी भटकेगा नहीं और हमेशा सरल मार्ग पे, सही मार्ग पर चलेगा। अब आपको तीन प्रश्न दिए हैं, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मानसरोवर से कवि का क्या आस पर आशय है? मानसरोवर, मानसरोवर मतलब तालाब होता है। मनुष्य परम मोक्ष का आनंद किस प्रकार प्राप्त कर सकता है और मुक्ति का मार्ग हमें किस प्रकार प्राप्त हो सकता है? चलिए उत्तर देख लेते हैं तीनों प्रश्नों के। बोला था कि मानसरोवर से क्या आशय है, तो मानसरोवर से कवि का आशय हृदय रूपी तालाब से है, जो हमारे मन का तालाब है, जो हमारे मन में स्थित होता है। मनुष्य खुद को ईश्वर की भक्ति में लीन करके परम मोक्ष का आनंद की प्राप्ति कर सकता है। बोला है परम आनंद कैसे मिल सकता है, ठीक है, ये दूसरा हो गया, ये पहला हो गया, और थर्ड ये आपका हो गया कि ईश्वर की भक्ति में लीन होकर खुद के अंदर की ईश्वर की तलाश करने से हमें मुक्ति का मार्ग प्राप्त हो सकता है। तो ये आपके तीनों उत्तर हो गए हिंदी के। यहाँ पे हमारी Worksheet 89 कंप्लीट होती है। Don't forget to like, share and subscribe our channel, क्योंकि worksheet के साथ साथ एग्जाम की प्रिपरेशन भी आपको लगातार कराई जा रही है।